हर दोई जिले के बिलग्राम क्षेत्र के छिवरा मौस्थित राजगार पर नवरात्री वरत में गंगा में फूल विसर्जन करने गई दो कि शुरी डूब गई पुलिस ने गोता खोरों की मदद से आनन फानन में तलाज शुरु की प्राप्त जानकारी के अनुसार कोथवाल क्षेत्र के जरला निवासी गुड़ू राजपूर्ट की पुत्री दिव्याशी राजपूर्ट ब गुड़ू की भानजी शिवांशी राजपूर्ट पुत्री शिवराज राजपूर्ट निवासी मतनी थाना सांडी दोनों रुची के साथ राजगात स्थित गंगा नदी म नवरात्री वरत में फूल विसर्जन करने गई थी। तीनों ने बिना गहराई का आकलन किये बिना नदी में घुस गई जिससे तीनों डोग गई। पास में कुछ लोगों ने इनको बेख कर शोर मचाया और रुची नाम की लड़की को गंगा नदी से निकालने में काम्याब रहे, लेकिन दिव्याशी और शिवांशी का कोई पता नहीं चल सका। आनन फानन में वहां वी रेकठा हो गई और पिलिस को सूचना दी गई खबर मिलते ही प्रभारी निरिक्ष कुमाकांट दीपक फोस के साथ राजगार पहुँच कर स्थानिय लोगों वह गोता खोरों के साथ सर्च अभियान शुरू कर दिया। सूचना मिलते ही क्षेत्रा दिकारी सुनील कुमार शर्मा नायब तहसीलदार बेलग्राम अमित यादव स्थानिय लेकपाल भी मौके पर पहुँच गई प्रभारी निरिक्ष कुमाकांट दीपक ने बताया कि गोता खोर लगातार स्टीम से नदी में जाल डाल कर बच्च यह ओसा हुऊ हैं उसरी को सालह कि लरकि उसका क्या नाम है दिवान ची दिवान सी दिव्यान के तक नाम क्या है वो कहां किनो आसी जरैला कठेले यहां सा कहां हूँ जरैला कठेले